यू आ वाचिंग बिट बेनस न्यूज जाया चाहिए पोल कहता है 111 मिलियन शीवा इनू मिस्टिरियस वॉलेट से जले 213 मिलियन 24 घंटे में जले जिससे बन रेट में 99% का स्पाइक हुआ शीवा स्वेब वॉल्यूम एरली लो में 1.6 बिलियन डॉलर से अधिक गिर गया गाना सेंटरल बैंक ने रेगुलेटरी सेंडबॉक्स लाँच करने की घोशना की नए पॉलिगॉन प्लाटफॉर्म फ्रंट फैंस ने स्पेशल हैलोवीन कैंपेइन की घोशना की बीजिंग ने टू इयर मेटावर्स इनोवेशन एंड डेवलप्मेंट प्लान की गोशना की रिपल ने पार्टनर ट्रेंगलों के माध्यम से सेकेंड लार्जस्ट अरव एकॉनमी में विस्तार किया केनेडियन सेक्योर्टीस कमिशन अन्रिजिस्टर्ट क्रिप्टो कमपनीज पर चितावनी जारी करता है बेबी डोज होल्डर काउंट ने शीवा इनू को पार किया नया ओल टाइम हाय हिट करता है सुलाना पोल का डॉट अब दुनिया के सबसे पुराने अक्टिव क्रिप्टो एक्सचेंज बिट स्टैम पर लिस्टिड है बक्त और सलिवन बैंक ग्रहकों के लिए क्रिप्टो ट्रेडिंग प्रदान करने के लिए साज़ेदारी करते हैं भारत ब्लॉक्चेंज फोरम के माध्यम से वेब 3 को अपनाएगा सर्वे में भाग लेने वाले आदे से अधिक माता पिता ने कहा कि उनके बच्चों को अमेरिकी स्कूलों में ब्लॉक्चेंज और क्रिप्टो करनसी का स्टड़ी करके हमारी अर्थववस्ता के भविश्य के बारे में सीखना चाहिए विशेश रूप से 884 अमेरिकी माता पिता और 210 अमेरिकी कॉलेज के ग्रैजुएट्स ने दिखाया कि 64% और 67% रिस्पेक्टिवली इस बात से सहमत हैं कि क्रिप्टो करनसी अवेशक शिक्षा का एक हिस्सा होना चाहिए जैसा की Online Educational Platform Study.com द्वारा किये गए सर्वे से पता चला पिछले 24 गंटों के भीतर शिवा इनू समुदाय द्वारा 213.06 मिलियन से अधिक शिवा इनू जलाए गए शिवा इनू टोकन के लिए बन रेट तेज हो जाता है क्योंकि रहस में पर्स में से एक ने दो अलग-अलग ट्रांजाक्शन में 111.63 मिलियन शीप को जला दिया है प्लाटफॉर्म पर लिस्टेड अल्टरनेटिव कोईन्स में लिकुडिटी में गिरावट के कारण जुलाई में शिवा स्वाप ने ट्रेडिंग वॉल्यूम में भारी गिरावट देखी डिजिटल असेट की कीमतों से रिकवरी के कई प्रियासों के बावजूद शीवा स्वाप ने जुलाई में एक नया फॉलविंग टेस्ट किया घाना का हाली में लॉंच किया गया रेगुलेटरी एन इनोवेशन सेंडबॉक्स एक रेगुलेटरी एनवाइरमेंट के लिए के इंद्रिये बैंक की कमिटमेंट का लेटेस्ट एविडेंस है जो इनोवेशन, फानेशन इंक्लूजन और फानेशल सस्टेनबिलिटी को बढ़ावा देता है बैंक और गवाना द्वारा जारी किये गए एक बहान में कहा गया है के इंद्रिये बैंक के अनुसार सैंडबॉक्स में शामिल किये जाने योग ये नवचरों में डिजिटल फानेशल सर्विसेस टेकनोलोजी शामिल है जिसे नया या इमेच्चॉर माना जाता है फ्रंट फैन्स अधिक रोमांचक समचारों के साथ फिर से इस पर वापस आ गया है हाला कि ये प्लाटफॉर्म काफी नया है इसने पहले ही एक स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर दौर और एक प्राइवेट सेल दौर बंद कर दिया है इसके अलावा फ्रंट फैन्स ने हाल ही में एक्स मार्केट्स पर 20 दिवसिये IEO बिकरी डच आउक्षन स्टाइल की बिकरी भी समाप्त की जो 20 जुलाई को शुरू हुई थी और अब फ्रंट फैन्स ने एक स्पेशल हैलोवीन कैंपेन की घोशना की 23 अगस्त को बीजिंग मुनिसिपल गवर्मेंट ने दो साल मेटावर्स इनोवेशन और डेवलप्मेंट प्लान की गोशना की जिसके लिए सभी जिलों को नए जारी किये गए वेब 3 इनोवेशन प्लान का पालन करना होगा रिपल की UAE Remittance Technology में विस्तार हो रहा है क्योंकि इसके Investment Partner Tranglo ने United Arab Emirates के लिए एक नया Payment Corridor खोला है सीमा पार से बुकतान उद्योग के लिए Arabian Gulf एक प्रमुक शेतर बनी हुई है इसके लिए इस कदम का महत्व है Arabian Gulf में दूसरी सबसे बड़ी Economy के रूप में United Arab Emirates World Level पर Remittance के Top Senders और Receivers में से एक हैं Canada में Ontario Securities Commission ने 3 KuCoin Unregistered Crypto Platforms Including Related Companies के निवासियों को एक और Consumer Alert चितावनी जारी की है OSC की Latest Alert निवेशकों को Digital संपत्ती से जुड़े जोखिमों से बचाने के लिए Regulators द्वारा की गई कारिवाईयों की एक Chain का हिस्सा है